ये आकाशवाणी है। प्रस्तुत है कार्यक्रम New-India-Samachar.
नमस्कार, आकाशवाणी के समाचार सेवा प्रभाग की प्रस्तुति New-India-Samachar में आपका स्वागत है। श्रोताओं, इस बार हम आपके समक्ष लेकर आए हैं पत्रिका का 16 से 28 फरवरी का अंक, जिसकी आवरण कथा और अन्य समाचारों पर हम विस्तार से चर्चा कर चुके हैं। आज के कार्यक्रम में बात करते हैं पत्रिका में शामिल पद्म और प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कारों सहित अमृत महोत्सव के अंतर्गत आजादी के गुमनाम महानायकों की। देश का पद्म सम्मान अब सिर्फ खास लोगों के लिए नहीं, आमजन का सम्मान हो गया है। सिफारिश की जगह अब आमजन खुद भी राष्ट्रीय पोर्टल पर नामांकन कर सकते हैं। जिन्होंने देश को सर्वोपरि रखा, राष्ट्र प्रथम के सिद्धांत के लिए सेवा भाव से अपने काम में लगे रहे और कभी किसी पुरस्कार की आशा नहीं की, ऐसे गुमनाम लोगों को अब पद्म सम्मान के लिए चुना जा रहा है। केंद्र सरकार पद्म पुरस्कारों को पीपल्स पद्म यानी लोक पद्म सम्मान में बदलने को प्रतिबद्ध है, जिसकी झलक चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर घोषित पद्म सम्मान में भी देखने को मिली। 2023 के पद्म सम्मान की सूची में जनजाति संस्कृति, सभ्यताएं, भाषा और परंपरागत कलाओं को संरक्षित एवं विकसित करने में दिन रात जुटे आमजन के नाम शामिल हैं। लोक पद्म यानी पद्म सम्मान में ऐसे लोग शामिल हैं जो कई दशकों से जरूरतमंदों के उत्थान, नाम मात्र की फीस लेकर इलाज, नक्सल प्रभावित इलाकों में युवाओं को सही राह पर लाने, प्राचीन भारतीय वाद्य यंत्रों की परंपरा को संरक्षित करने, प्राकृतिक खेती के उपहार से राष्ट्र को समर्थ बना रहे हैं।
जमीनी स्तर पर अपने समर्पण और सेवा भाव से पद्म सम्मान हासिल करने वालों में गुजरात की हीराबाई लोबी, पश्चिम बंगाल के मंगला कांति राय, कर्नाटक के मुनि वेंकटप्पा, जम्मू कश्मीर के गुलाम मोहम्मद जाज, नालंदा बिहार के कपिल देव प्रसाद और सिक्किम के तुलाराम उप्रेती सहित कई ऐसे नाम हैं जिनके बारे में लोग पहले नहीं जानते थे। इस बार जनजातीय समुदाय और जनजातीय जीवन से जुड़े लोगों का अच्छा खासा प्रतिनिधित्व सम्मान सूची में है। टोटो, हो, कुई, कुवी और मांडा भाषा और संस्कृति के संरक्षण में जुटे जानुम सिंह सोए, धनीराम टोटो और बी रामकृष्ण रेड्डी से भी अब पूरा देश परिचित हो गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने युवाओं से अपील की है कि आप पद्म सम्मान पाने वाले महानुभावों के प्रेरक जीवन को विस्तार से जानें और दूसरों को भी बताएं। वर्ष 2023 के लिए 106 महान व्यक्तित्वों को पद्म सम्मान दिया गया है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने देश के चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर पद्म पुरस्कारों की घोषणा की। इस बार छह पद्म विभूषण, नौ पद्म भूषण और इक्यानवे पद्मश्री दिए गए हैं। पुरस्कार पाने वालों में 19 महिलाएं और सात मरणोपरांत सम्मान शामिल हैं।
विश्व क्षितिज के कैनवास पर न्यू इंडिया विकास की सुंदर तस्वीर बना रहा है और देशवासियों की तकदीर बदलने का काम कर रहा है। बच्चों के अभिभावक न्यू इंडिया के सुनहरे अवसरों को समेट लेना चाहते हैं। वह बच्चों को नए पंख दे रहे हैं तो प्रतिभाशाली बच्चे भी हौसलों के साथ सफलता की ऊँची उड़ान भर रहे हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 23 जनवरी को नई दिल्ली में एक पुरस्कार समारोह में ऐसे ही 11 बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2023 से पुरस्कृत और प्रोत्साहित किया। साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी अपने आवास पर इन पुरस्कार विजेताओं के साथ बातचीत की। इस वर्ष विभिन्न श्रेणियों के तहत देश भर से 11 बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार दिया गया है। पुरस्कार पाने वालों में 11 राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों के छह लड़के और पाँच लड़कियाँ शामिल हैं। सामाजिक सेवा के क्षेत्र में एक ऐप के लिए अनुष्का जॉली को, कला और संस्कृति के क्षेत्र में आदित्य सुरेश, गौरवी रेड्डी, संभल मिश्रा और श्रेया भट्टाचार्जी को, खेल के क्षेत्र में सौरजीत, रंजित कुमार खरे, हनाया निसार और कोलागतला अलाना मीनाक्षी को, नवाचार और इनोवेशन के क्षेत्र में आदित्य प्रताप सिंह चौहान और ऋषि शिव प्रसन्ना को तथा बहादुरी के लिए रोहन रामचंद्र बहिर को बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है।
श्रोताओं, अब बात करते हैं इस अंक के अमृत महोत्सव की। भारत का एक समृद्ध और गौरवशाली इतिहास है, जो इसके वीरों के अदम्य साहस, शौर्य, बलिदान, युद्ध और विजय की गाथाओं से भरा है। स्वतंत्रता संग्राम में देश के छोटे छोटे हिस्से से आज़ादी के दीवानों ने देशभक्ति का जज्बा दिखाया और एक भारत श्रेष्ठ भारत के मूल मंत्र को बढ़ावा दिया। आज़ादी के अमृत महोत्सव के इस अंक में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, विजय सिंह पथिक, रफी अहमद किदवई, गणेश वासुदेव मालवंकर की कहानी है, जिन्होंने देशवासियों में देश प्रेम की भावना जगाई और ब्रिटिश सत्ता को उखाड़ने के लिए मुखर विरोध किया। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, जिन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में निभाई अहम भूमिका। अरबी, अंग्रेज़ी, उर्दू, हिंदी, फारसी और बंगाली जैसी कई भाषाओं के अच्छे जानकार और कवि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का जन्म 11 नवंबर 1888 को मक्का में हुआ था। उन्होंने धर्म और जीवन के संकीर्ण दृष्टिकोण से अपनी मानसिक मुक्ति के संकेत के रूप में आज़ाद उपनाम को अपनाया। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद कम उम्र से ही पत्रकारिता और राजनीति में सक्रिय हो गए थे। वह बंगाल के दो प्रमुख क्रांतिकारियों, अरविंदो घोष और श्याम सुंदर चक्रवर्ती से प्रेरित होकर ब्रिटिश शासन के खिलाफ क्रांतिकारी आंदोलन में शामिल हुए।
स्वतंत्रता संग्राम में सक्रियता के कारण उन्हें 1920 से 1945 तक कई बार अंग्रेज़ों ने जेल भेजा। उन्होंने देश विभाजन का कड़ा विरोध करते हुए एक ऐसे भारत की परिकल्पना की थी जो हिंदू और मुस्लिम दोनों को गले लगाए। वह संविधान सभा में शिक्षा से जुड़े विषयों पर चर्चा में विशेष रूप से भाग लेते थे। उनका मानना था कि एक राष्ट्र के रूप में भारत को उच्च शैक्षणिक मानकों का आकांक्षी होना चाहिए। उन्हें उन्नीस में मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया। 22 फरवरी उन्नीस सौ अट्ठावन को उन्होंने अंतिम सांस ली। उनकी आत्मकथा इंडिया विंस फ्रीडम उनकी मृत्यु के बाद उन्नीस सौ उनसठ में प्रकाशित हुई।
क्रांतिकारी विजय सिंह पथिक, जिन्होंने अपनी लेखनी से जलाई क्रांति की मशाल, राजस्थान केसरी और राष्ट्रीय पथिक के नाम से पहचान रखने वाले विजय सिंह पथिक का जन्म 27 फरवरी अठारह को उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर ज़िले के गुठावली कला गाँव में हुआ था। बचपन से ही पथिक पर अपने दादा दीवान चंद्र सिंह राठी की देशभक्ति का काफ़ी प्रभाव था, जो साल अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वाधीनता संग्राम में शहीद हो गए थे। ऐसे में परिवार की क्रांतिकारी पृष्ठभूमि का उन पर गहरा प्रभाव पड़ा था। विजय सिंह पथिक का मूल नाम भूप सिंह था, लेकिन लाहौर षड्यंत्र के बाद उन्होंने अपना नाम बदलकर विजय सिंह पथिक रख लिया और फिर जीवन पर्यंत वह इसी नाम से जाने जाते रहे। आज़ादी की लड़ाई को गाँव कस्बों तक ले जाने में उनकी बड़ी भूमिका रही। आज़ादी के आंदोलन के दौरान ही उन्होंने पत्रकारिता की शुरुआत की और राजस्थान केसरी नामक साप्ताहिक पत्र निकाला। राजस्थान और मध्य प्रदेश में इस पत्र की लोकप्रियता से भयभीत सरकार ने इस पर रोक लगा दी। 28 मई उन्नीस सौ चौवन को विजय सिंह पथिक का निधन हो गया।
रफी अहमद किदवई, जो किसानों की आवाज़ उठाने में कभी नहीं रहे पीछे, वह 1920 के दशक में खिलाफत आंदोलन में विशेष रूप से सक्रिय रहे और महात्मा गांधी के आह्वान पर असहयोग आंदोलन में भी शामिल हुए। आंदोलनों में रफी किदवई कई बार गिरफ़्तार हुए और लंबे समय तक जेल में रहे। रफी अहमद किदवई संयुक्त प्रांत से संविधान सभा के लिए भी निर्वाचित हुए थे। देश को आज़ादी मिलने के बाद उन्हें संचार मंत्री नियुक्त किया गया। उन्होंने पहली रात्रिकालीन एयर मेल सेवा का उद्घाटन किया था। देश में तत्कालीन पर्यावरण मंत्री रफी अहमद किदवई ने 1950 में सबसे पहला वन महोत्सव मनाया था।
गणेश वासुदेव मावलंकर, जिन्होंने आज़ादी के आंदोलन में भाग लेने के लिए छोड़ दी वकालत। भारत के प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी और आज़ादी के बाद लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष बने गणेश वासुदेव मावलंकर का जन्म 27 नवंबर 1888 को गुजरात के बड़ौदा में हुआ था। उन्हें प्यार से दादा साहेब और जीवी मावलंकर के नाम से भी जाना जाता था। सामाजिक कार्यों में गहरी रुचि होने के कारण वह महात्मा गांधी और सरदार वल्लभ भाई पटेल जैसे प्रतिष्ठित नेताओं के संपर्क में आ गए। बहुत कम समय में ही वह गुजरात के कई प्रमुख सामाजिक संगठनों से जुड़ गए। उन्होंने 1930 से 1940 के दशक में गुजरात में स्वाधीनता आंदोलन में सक्रिय भूमिका निभाई और कई बार जेल गए। कई भाषाओं के जानकार गणेश वासुदेव मावलंकर ने असहयोग आंदोलन और नमक सत्याग्रह में भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था। प्राकृतिक आपदा, अकाल, सामाजिक संकट या किसी भी तरह के राजनीतिक संकट के दौरान हमेशा आगे रहने वाले मावलंकर की लेखन में भी विशेष रुचि थी और उनकी कई साहित्यिक उपलब्धियाँ भी हैं। गुजराती भाषा में लिखी गई उनकी पुस्तक मानवताना झरना में उन कैदियों की कुछ सच्ची कहानियाँ हैं जिनसे वह स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान 1942 से 1944 के दौरान जेल यात्रा के दौरान जेल में मिले थे और उनका मार्गदर्शन किया था। स्वतंत्र भारत के पहले आम चुनावों के बाद उन्हें मई उन्नीस सौ बावन में लोकसभा का पहला अध्यक्ष चुना गया और उनका निर्वाचन निर्विरोध हुआ था। 27 फरवरी 1956 को उनका निधन हो गया।
श्रोताओं, इस बार के अंक में इतना ही। अगले सप्ताह मिलेंगे पत्रिका के अगले अंक के साथ। इस पाक्षिक पत्रिका की हर प्रति New India Samachar dot P I B dot G O V dot in website पर उपलब्ध है, जहां आप सभी समाचारों को विस्तार से पढ़ सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।
अभी आप सुन रहे थे कार्यक्रम न्यू इंडिया समाचार, जिसे प्रस्तुत कर रहे थे संपादक संतोष कुमार और पत्रकार नलिनी शर्मा। ये कार्यक्रम आकाशवाणी के समाचार सेवा प्रभाग द्वारा प्रस्तुत किया गया। इसे आप हमारे mobile app news on AIR और YouTube channel news on AIR official पर भी सुन सकते हैं। ये कार्यक्रम फिर से सुनने के लिए लॉग ऑन करें हमारी website news on A I R dot N I C dot I N.